सिर्फ दो चीजों से हम बनाकर रेडी करने वाले हैं डिलीशियस बनाना आइस क्रीम यानि केले का आइस क्रीम यहाँ पर मैंने ले लिया है दूद और दो केला दो केले के लिए दो चम्मची दूद हमें जोरत पढ़ने वाली है सिर्फ दो चममच का और इसमें चीनी भी नीच आने वाला है केली के छिलके को हम सबसे पहले निकाल लेते हैं और केले के जो रैसे से उसे भी अच्छे तरीके से आपको निकाल लेना है बिल्कुल भी नहीं ही रखना है इसके अंदर केले के अंदर और अब हम केले को कट कर लेंगे पतले पतले स्ट्रिप में बहुत जादा मोर्टा स्ट्रिप मत रखिएगा जितना पतला रखेंगे उत लगभग 20-25 मिनित लिए तो चली हम रग देते हैं फ्रीजर के अंदर यह राहा यह डबा गया हमारे फ्रीजर के अंदर और अब यह निकलने वाला है लगभग 25-35 मिनित के पात आप चाहे तो पूरे रात भर के लिए भी रग सकते हैं तो यहां पर लगभग 25-30 मिनित हो छोटा वला जार लेंगे और इस चार में हम KAYLE की KYUK को डाल देंगे? और अब इसके अंदर जाने वाला है जैसे कि हमने पहले लिया था निया ले मलाई वाला दूद दो बस दो चममाच ऍहें के अंदर सभी दूद नहीğना है और अगर आप बात अघ्शी बात है अगर नहीं है तो नौर्मल दूद आप ले लीज़े तो मैंने यहा पर मलाई जो दूद होता है वो वाला ले लिया है दो चमच और बलैंट कर ले ना है तो बस मिक्सी में बलैंट कर लिया और ये देखिए क्या बढ़ियासा टेक्शिर आया है ना तो आप चाहें तो इसे निकाल करके फ्रीजर में रख दीजिए 10-20 मिनिट के लिए मतलब 10-20 मिनिट के लिए ताकि बड़ी आसा हाड हो जाए बिल्कुल आइस्क्रीम की तरह टेक्षियर आजाए लिके आप इसे भी खा सकते हैं बहुत ही थंडा चिल्ड और बहुत बढ़िया मतलब की आइसक्रीम भी फेले इस रेसिपी के आगे तो जरूर एक बारी बनाईगा और हेल्दी तो है बच्चे बड़े सभी का फेवरेट बन जाएगा तो जरूरी से प्राय कीजिए और कैसा बना तो फिट बड़ुर शेयर कीजिए हमारे साथ और जो दूद है थंडा य यूज किया तो बताना में वीडियो में भूल गई थी स्टार्टिंग में इसले एंड में बता रही और यह रहा टेक्शर हमारा उपर से ट्राइफूट डाल दिया गजब का डिलीशेस लगता है तो इस हेल्दी आइसक्रीम को तो बनाना बनता है तो जरूर से ट्राय की ज Thank you so much for watching my video